लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अल्टरा चनल्स के लिए लिए ऑगेट्स करें लिए लेटेस्ट अल्सक्राइब करें और बेल बार चनल्स करें। कर दो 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 । लवाज। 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 हलो? सुना तुने, अगर तुने मेरा कहना नहीं माना, तो आज के बाद यह आवाज तु कभी नहीं सुनेगा नहीं नहीं, ऐसा मत करो, मैं तुम्हारी हर मांग पूरी करूँगा तो फिर आप से ठीक एक घंटे के बाद, एक करोड रुपया लेकर नारिमन पॉइंट के टेड एंड पर आ जाओ क्या तुम मेरे बच्चे को भी वहाँ लेकर आओगे? सवाल नहीं, सवाल नहीं पैसा मिलते ही तुम्हारा बच्चा तुम्हारे पास पहुँचा दिया जाएगा अगर चाला की करने की कोशिश की ना, तो जानते हो क्या होगा मुझे छोटे छोटे बच्चों के छोटे छोटे टुकडे करने में बहुत मजा आता है नहीं, तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे तुम ऐसा कुछ नहीं करोगे मैं पैसा लेकर आरो मैं पैसा क्या माग रहा था वो उसे हमारी सारी जायता देतो लेकिन मेरे मुन्य को ले आओ, मेरे मुन्य को ले आओ घबराओ मत, मैं पैसा लेकर जा रहो, मैं मुन्य को लेकर ही आओंगा तुम लोग, नारिमन पॉइंट के डेड एंड पर पहुंचो वहाँ पर मखीजा से एक करोड रुपया वसूल करेना सबूट छोड़ने की मुझे आदत नहीं पैसा मिलते ही मखीजा को खर्ण कर देंगे जावाश, चलो, चलो सर, वो कॉल ट्रेस हो गई है, किरनापर कमपाला हिल के अलागे में कही मौजूद है तुम चारों तरफ से घर चुके हो, अपने आपको और बच्चे को कानूं के हवाले कर दो वरना मजबूरन हमें गोली चलानी पड़ेगी अफजर, अरे फारी चुरू करो हाँ! हाँ! हा-ा… worms heithi guess… हा-ा… आए… हा-ा… खख़धं थाईं! हाई! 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 मुल्जिम राजी फटनागर एक बदनाम की ड्नेपर है जिस पर देश के कई राज्यों में बच्चे अपहरन करने का मुकदमा चल रहा है ये मुल्जिम इतना शातिर और चालाख है कि अपने पीछे गुनाओं का कोई भी सुबूत नहीं छोड़ता I object your honor Mr. Public Prosecutor एक मनगान काने सुना कर अधारत को गुमराख करने के कोशिश कर रहे है मेरे मुक्किल एक नहायती इमानदार और इजददार शेहरी है अगर ये इजददार और इमानदार है तो डिफेंस काउंसल की नजर में चोर, डाकू, खुनी, सब देउता और महात्मा कहलाएंगा Your Honor चाप तक कोई जुर्म साबित नहीं हो जाता मेरे मुक्किल को मुझनिम कहने का किसी को नहीं है आज तक कोई भी केस, कोई भी मुक्दमा इन पे साबित नहीं हो पाया है सो इसलिए आसे ये बेगुना हुए हाँ, इनका सिर्फ एक जुर्म है उस दिन मौकाई वारदात पे ये कंपाला हिल्स के अलाके में मौझूद थे उस इलाके में तो और भी लोग रहते है फिर पुलिस ने इनको ही क्यों पकड़ा पुलिस ने अपनी नाकामियावे को चुपाने के लिए मेरे मौकिल को महरा बनाया क्योंकि किद्नेबस के साथ क्रॉस फायरी में पुलिस के हाथ और वो मासुम बच्चा मारा गया इसलिए पुलिस अपने माध्य के कालिक मेरे मौकिल के मुबे पॉद रजाती है पुलिस के पास आईसन कोई सबूत नहीं हाओ आईसन कोई सबूत नहीं हाओ जो इस थाबित कर सकता है कि हमरा मौकिल उस लोला का अभरन किया है, अग्वा किया है, उगा किटनेप किया, ऐसे को दब होता है हो, संदे के नहीं है आप I'm sorry sir, I'm extremely sorry, मेरी अदालत से ये कुजारिश है, ये दर्खास है कि मेरे मौकिल को बेगुना थाबित करते हुए पाहिजद बरिक कर दिया जाए मेलोर्ड, काटेश से जो भी सुबत मिले हैं, उनकी जाच परताल हो रही है, और जब तक अदालत को पूरी रिपोर्ट नहीं मिल जाती, मैं अदालत से दर्खास्त करूँगा, कि इस खतरनाक मुझरिम को चुडिशनल कस्टडी में रखा जाए Mr. Public Prosecutor, आप मेरे मना करने के बावजूद, मेरे मौकिल को बार बार मुझरिम करके बुकार रहे हैं? आप जानते हैं, ये ये दिल के मरीज है, he's a heart patient, you know Mr. Raju, are you okay? Your Honor, my client is a heart patient, he has been suffering from acute case of angyna इनके चेरे का पसीना देखिए इनके चेरे से चलती हूँ सांसे देखिए देखिए मिलाड अगर मेरे क्लाइन को कुछ हो गया तो उसका जिमेदारिय कानून होगा यह अदारत होगी और आप होगे मिलाड आप इसलिए मेरे आप से दर्ख्वास्त है कि मेरे क्लाइन को अपने खर्चे पर किसी अच्छे से हास्पिटल में इलाज कराना की इजाज़त दी जाए ये हैं इनकी मेडिकल रिपोर्ट कहते हैं कि कानून अंधा होता है लेकिन इस अधालत का जज अंधा नहीं उसकी आखे हैं वो देख सकता है सही और गलत की पहचान भी कर सकता है जब तक पुलीस की तेखिकात पूरी नहीं हो जाती अदालत राजू भटनागर को जूडिशल कस्टडी में रखने का हुक्म देती है मेरा नाम पद्री नराइन डागा यूही नहीं है मैंने सिर्फ जीतना सीखा है सिर्फ जीतना आज तक कोई केस नहीं हा रहा और नाहीं तुम पे कोई केस साबित होने दिया है और इस केस से भी मैं तुमें बहुत सफाई से पचा ले जाओंगा दो चार पेशी दो चार सुनवाई मामला फिरिश लेकिन ये जज थोड़ा टेड़ा लगता है उसकी फिक्र तुम मत करो डागा ने अच्छे अच्छे टेड़ों को सीधा कर दिया है फिर ये जज चीज क्या है मुना डार्लिंग क्यूटी पाई स्वीट हाफ्ट ताइम टू गेट अप आइसी मुना डार्लिंग देखो कौन आया है तुम्हें जगाने के विए मौना डार्लिंग बाहर तो आप एक बड़ी शेर मी बनी फिरती है और यहां एक छोटे से मामूली कॉक्रोच से डर गई कॉक्रोच शेर से कहीं ज्यादा खतर नाख होता है डादी चलिए कम से कम कोई तो ऐसी खतरनाफ चीज है जिससे हमारी बेटी डरती है वरन आपके डर से तो हमारे सारे नौकर भीगी बिल्ली बने हुए है क्यों नहीं आफ्टर आल मैं एक जज की बेटी हूँ यूनो डैडी इन सबको कंट्रोल में रखना पड़ता है कंट्रोल में तो रखना पड़ता है मगर फिलहार आप कंट्रोल में आ जाईए क्यूंकि आपके कॉलेट के जाने का वक्त हो गया आफ शायए 61 62 उपस्थित हूँ श्रीमान धन्यवाद बालकों और बालिकाओं प्रेम इस संसार की परम शक्ति है अजन्ता और अलोरा की गुफाओं से लेकर जमना किनारे निर्मित ताजमहल प्रेम के रंगों की विभिन्य व्याख्या करते हैं इसी तरह की एक अद्भूत प्रेम कता है शकुंतला और दुशियन्त की इस कता की एक खास विशेष्ता जय मदुबाला जय मदुबाला अरी ओ मदुबाला सू कहवादो कई समझ परेंशक है बाबाजी जो दिकरा अभी अभी डंड़ चालू किया है उड़र उड़र का बात ने करेगा क्या बाबाजी हमेशा पैसे की बात करते रहते हो हम तो तुम्हे एक बहुती इंपोर्टन्ट खबर सुनाने आय थे कौनसा इंपोर्टन खबर ए हाँ बाबा जी आपनेIGHT जगत आज का फिलम जगत बाबा जी उसमें लिखा है कि स्वर्गिय मदुबाला जी की हात्मा मादुरी दिख्षित के अंदर आ गई है बाबा जी तब ही तो वो इतनी अच्छी एक्टिंग करने लगी है मदुबाला के नाखुन के बराबर वो छोकरी अक्टिंग कर लेगा तो अक्षा दुनिया के अंदर उसका नाम हो जाएगा लेकिन बाबा जी कहां मादुरी दिख्षित और कहां मदुबाला बाबा जी अगर मदुबाला जिंदा होती तो आप क्या करते है दिख दिख रहा मेरे को उसका याद तीला करूँ तकलिफ मत देया मदुबाला जिंदा उतीन है तो उसके पर्क के अंदर में जान देकर सहीडों में अपने नाम लिख़वा लेता है लेडी गरा उसके आट के अदर नो समुसा खाओ थोड़ा थोड़ा करके अरे, अरे, क्या घटा है, ये लोग मेरे को emotionally blackmail करके, गफा गफ कोल्डिंग पीता है हाँ तो गल्स, आज की नाश्टे का इंतिजम तो महदू भाला ने कर दिया, अभी आगे के लिए चलो, अपना अपना pocket cards निकालो ये लो, ये लो, मैं बाबाजी से जाकर और खाना ले आती हूँ अभी, oh god, ये मोटी इतना खाती है, फिर भी इसका पेज नहीं भरता, I know, stupid kinky, Monika, तुझे पता है, सल्मा के अबू, बहुत बड़े हकीम है, इसने उसको कोई चूरन लाके दिया है, कह रही थी, उसको खाने स मेरे लोहा भी हजम हो जाता है, मेरे अबू जान तो ऐसी ऐसी अभूखी दवाईया बनाते हैं, बस, बस, अपने अबू की publicity बंद कर, बाबाजी, मैं तुझे नहीं छोड़ोंगी, छोड़े, तो देख, तो देख लेना, इसके साथ काईकू पंगा ले लिया, Nilo, क्या हो आ talk, ये क्या है, इस कभूतर ने मेरे सारे खारे का सत्य राष्काल, देखे, जी मेरे नम कभूतर नहीं है, मुझे धख्ता मोळा और मेरे वाक्षे से तेरपर हाच लिड़ाने की काशिश की, देखे, मैरे कोई का सुने, जी जी मैं तो सिधा सिधा जा रहाथ state, बीच में आकर ये टक्रा गई जी एक तो नुकसान करते हो उपसे भैस करते हो ये सब नुकसान तुम्हें अपनी पकर से भरना पड़ेगा देखे जी ये तो सरसर बेंसब ये एक नहीं हत्या लड़की को छेटी बाप लुक शरम नहीं आती है जी छारम जोड़की को दिखे जी मेरे बात तो सुनिये मेरी बात तो सुनिया मिरे पैसे इसके पास 180 रुपए है और हमारा खाना 1500 रुपए इसपी फॉर्मुला 99 इस्तवाल किया जाए जी ये 99 फॉर्मुला क्या होता है जी थाफरिवत आते है छाठ कैलो चलो, लेखे जी, आप लोग मेरे साथ क्या कपड़ भेगा चल जाएगा, चल अंदर अरे आप लोग के भाइब अप लेगे जी, अरे चल अरे चल, अरे आप लोग क्या करें जी, ए मन टॉयलेट के अंडर लेके जा, सत्या नियास, मरी जैसे पहलो ए कपुतर, देड़ सो रुपे दे जाना, और कपड़े ले जाना, अच्छ अच्छी, देड़ सो रुपे लेकर आऊंगा च्छी आज स्वगलडी की लड़कियों के इतनी हिम्मत हो गई, क्या हमारे साइंस स्वगलडी की लड़के के साथ ऐसे भेव करें यह तो सरा सर, जाती है, मिल्कुल ठीक के रहा है आजे तुम, अगर इनका जवाब नहीं दिया गया तो इनकी दादगरी ऐसे बढ़ती जाएगी, मजा तो चकाना ही पड़ेगा लेकिन यारो यह तो पता उसके आगे करना क्या चाहिए ठीक है यार, विकास को आने दो, इन लड़कियों की इट का जाब था हम पत्थर से देगे यह लड़की बड़ी सर फेरे, रहना यारो समल के यह लड़की बड़ी सर फेरी, रहना यारो समल के यह लड़की बड़ी सर फेरी, रहना यारो समल के है जलती हुई फुल जड़ी सब को जलाएगी यह देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके कादी है दिल की ये दिल की थोड़ी सी कादी है मौनिका ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समलके है चलती हुई फुल जड़ी सब को जलाएगी देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके कादी है दिल की ये दिल की थोड़ी सी कादी है मौनिका यो स्टुपिद मुझसे अगर तकराओगे तू उटोगे बिखर जाओगे सितली नहीं बिजली उमें छोना नहीं मर जाओगे तू जो है चंचल खटा हम भी तो है तुफा देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके काली है दिल की थोड़ी सी काली है मौनिका जाओए तू जाओटो जटग फे काली है काली मenteहीं वे काली ट hammer-चे में अली है देखो पोना ग्रत्त गली है काली हम रहतो प्सुट तीखे नयन शोला बदन भड़के हुई ये जवाने तुझे को सबक सिखलाएंगे तू बनते हैं बड़े सयाने तु है कली अदिखिली हम है आशिक जवा देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके काड़ी है दिल की ये दिल की थोड़ी से काड़ी है मोनिका ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समभलके ये लड़की बड़ी सरफिरी रहना यारो समभलके है जलती होई फुल जड़ी सब को जलाएगी है देखो देखो पूरी मवाली है होटो पे होटो पे इसके काड़ी है दिल की ये दिल की थोड़ी से काली है होटो पे होटो पे इसके काली है मुख ए ए वे तोग ते नहां घड़ एाँ इस्टूपूद, हस बाँ? यह, अभी हस्तू, अभी बताते हूं तुझे उल्लो के पठे, यह ले, यू लंगूर, लोफर, यू स्टुपड, यू, हाँ, डाडी, यू, येस, मी, अगर आपका गुछ सा अभी तक थंडा नहीं हुआ, तो इस घर में बहुत सारी प्रेटें तो फोलने के लिए, आप कहे तो पेश करूँ, आओ, डाडी, भी आखिर बात क्या है, हमें भी तुब बताईए, इस घर को कोड़े अदान आप क्यों बना रही है, मैं नहीं बताऊंगी, ये मिया परस्नल मैटर है, अच्छा-च्छा, मतलब ये कि आज कॉलेज में एक बहुत बड़ी फाइट हुई है मैं क्यों बताऊं, आप अपनी अदालत की बातें घर पर बताते हैं क्या, ओके, ओके, आप कॉलेज की बातें घर में न लाएं, मगर ये तो बताईए, कि इन मासूम प्लेटों ने क्या किया था, क्या आप इन पर घुस्सा उतार रही है, क्या हुआ, देटी, ये खाने के दिखाने के हैं, ये नकली हैं, असली नहीं, अब बताऊ क्या हुआ, ओ डैडी, मैं क्या करूँ, गुस्सा मेरे साथ साथ कॉले से घर तक चलाया, तो इसमें मेरा क्या गुजूर, ये तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है, आपके गुस्से को ठंडा करना हम जानते हैं, नहीं अरे शुनो, विकास को आर्ट फेकल्टी के लड़को लोगेर लिए, आओ चलाया अर्च छूदा को, साला आर्ट फेकल्टी की लड़कों चेड़ता है, शोने बनता है, हीरो बैदा साले, तुम्हारी फैकल्टी की लड़कियों ने मेरे दोस्त के कपड़े उतार दिये, और अब तुम मारा मारी बड़तर आए, मैं तुम सब की खाल उखेड़ दूगा कि खाल खुम सब का झाएंगा उखेंगि ने लडने में सब की खाल पाल फ Maori कra April स्टाब इट आई सेट स्टाब इट यह बहु अफसोस की बात है कि तुम लोग ने पढ़ने लिखने के बजाए मारपीट और डादा गिरी करना शुरू कर दी है खेल जो हो गया सो हो गया अब सब कुछ भूल जाओ और एक दूसरे के गले लग जाओ चलो प्रिंसिबल ने तुम्हें माफ कर दिया तो क्या हुआ यह मत समझना कि मैंने भी तुम्हें माफ कर दिया यह कहानी तुमने शुरू की थी लेकिन इसे खत्म मैं करूगी हां तो सलमा क्या रिपोर्ट है इस फाइल में विकास की पूरी जन्मकुंडली बंध है इसे बा आवाजे बुलंद पड़ा जाए येस यो ओनर विकास वर्मा वल्द अविनाश वर्मा इसका विनाश तो मैं करूँगी फर्स्ट यह में पूरी उनिवर्स्टी में फर्स्ट गूड सेकंड यह में 80 पसंट टॉप मार्क्स वेरी गूड म्यूजिक और स्पोर्ट्स का शौकीन भी है नाइस पिछले दो सालों से बॉम्बे पूर्मा रेस में चैंपियोंशिप भी मेर रही है होल इट, होल इट बॉम्बे पूर्मा मोटर साइकल रेस यह तो दो दिन बाद ही होने वाली है हाँ येस मेलोड मिस्टर विकास वर्मा की चुर्म का फैसला हमारी आदालत बंबे पूर्मा रेस में करेगी हाँ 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 झाल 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 देखा मुझसे टकराने का अंजाम क्या होता है अभी बच्चु जिन्दगी भर मुझसे पंगा नहीं लेगा क्या नहीं लेगा पंगा झाल ! ाहाँ गो नुझक को नुझक! चलेपर मुझसे! बश May जासे हो जजगा छरै कुलि Meg. जबढ़ो जग़ोет कुलि मुद्क! जबढ़ों हो जढ़ोट कुलि मुझ अ! नएदा पसा होन tuo दुऑ खut ख Öug ओख प्रुआज के छिराओ एli एारी कि एार एार करिया एार्एप्र! एार एार एार! कुई भी अपनी जगा से ने लेगा, पगड़ो उन साले को जड़, जड़, ने चलो ने I'm sorry Vikas, आज की इस हरकत के लिए I'm really very sorry, please मुझे माफ कर दो Vikas Raju भाई, आपके साथियों ने बहुत बच्पना दिखाया वो जज़ की बेटी वो किड्नेप करना चाह रहे थे वो तो अच्छा हुआ कि पुलिश को मालूम नहीं पड़ा वरना आप एक और किस बन जाता अब यह होना था वो तो हो गया वकील साहब अब आप यह बताएं कि आपने जेलर पेरुमल से बात की हाँ मैंने जेलर पेरुमल से बात की उनका कहना है कि अलो वकील साहब हम तो आपको टैनिस्टार की फैसिलिटीज देंगे लेकिन सिर्फ जेल के अंदर समझा फिर भी हम आपकी मदद के शुकर गुजार होंगे अकिल साहब पांच तक रुपया थैंकिए सर एनी टाइम है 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 स्लाम साब क्या नाम है तुमारा पपपु सिंग ठीके बार जाओ जे तो खबर सच निकले टेल को आयाशी का अड़ा बना रखा क्या बात है टीवी वी सी आर विस्की इंपोर्टेट सिगरेट्स तो तुम हो राजी उफटनागर जे बच्चों को किड्नैप कने वाले करप्ट ओफिसर्स को रिश्वत देकर जेल के कमरों में फाइस्टार होटल का कमरा बना कर रहने वाले है मैं उन तमाम करप्ट ओफिसरों को आज के आज सस्पेंड करा दूँगा दुनिया में हर चीज़ खरीदी जा सकती ऑफिसर खरीदार होना चाहिए वैसे भी राजी भटनागर को परदियां खरीदने का बहुत शौक है तुम सेंटर के आदमी को रिश्वत देना चाहते हो यह स्पेशल चेकिंग है समझाए मिस्टर राजू भटनागर तुम्हें पता नहीं है कि सरकारी ऑफिसर के साथ बत्तमीजी करने का क्या अंजाम उसकता है अब तुम्हें जिंदगे भर जमानत नहीं मिलेगी सर इसे तो सीधा अंडा सेल में डालवा दीजी इसको पता नहीं हमारा पावर क्या है पहले उस जेलर से नेबट लेते हैं फिर इसको बताते हैं पहले जामान अठाओ सब लेके चलो यहां से अरे अप क्या बात कर रहे हो तुम मेरे जेल के अंदर तीन आफिसर हैं और मुझे खबर तक ना हो उन तीनों की वर्दियों को देखकर तो ऐसा लगता था पेरुमल साहब कि वो जरूर किसी बड़े रैंक के ऑफिसर है और किसी स्पेशल राउंड के लिए आया है कोई राउंड वान पर नहीं आया था मेरा दावा है कि वो सारा सामान इसी जेल में मौझूद है तुम उन लोग को पहचान तो लोगे ना फ्कॉर्स ठीक है मैं तुम्हें जेल में राउन पर लेकर चलता हूँ देखते हैं चलो मेरे साथ हम एए, ठीक से काम करो जान से देखो, इनमे से तो कोई नहीं है आहा चलो पीकर विस्की राजू की पीके सिगरेट फारण की आगई मुसीबत हम सब की तुम तीनों चिंदी चोर अपने आपको समझते क्या हो मैं तुम तीनों को अंडा सेल में बन करा दूँगा ओ साब यह हूल यह पाट किसको देरे लो हम चिंदी चोर है तो तुम कफन चोर है अगर तुमारी नारकटों का पता उपर वाले साब को चल गया ना तो तुमारी वर्धी दो मिनिट में उतर जाएगी या और धोने के लिए इसके पास आएगी और इस्तरी के लिए इसके पास जाए और मैं इस्तरी से जला डालूँगा बख्वास बंद करो अरे बढ़को मत साफ पहले हमेरी बात तो सुनो क्या एम तीनों की थोड़ी कमजोरी है जैसे मैं मैं VCR पर जब तक फूल नाइट पिक्चर नहीं देख लूँ मेरे को नीन नहीं आती है और अप उनका क्या है साफ जब तक आप उनके गले के गटर में दोचार घूट नहीं जाते ना आप उनके दिमाग की घंटिज नहीं बश्टिया और अपना तो बीडी से भी काम चल जाता है लेकिन जब इंपोर्टेट सिगर्ड देख लेता हो ना तो दिल में चलना शुरू हो जाता है इसलिए मैंने क्या सुचा कि हम सब जेल में तो हैं तो माल हमारे कमरे मेरे वे यह इन के कमरे मेरे वे तो क्या फष्रक बढ़ता है तो हाद की चालागी दिखाया है थोड़ा खुबरी का कमाल दिखाया है और माल कुछ गलत किया साब मिल्गु ठीक है मैं तुम लोगों को लास्ट वार्णिंग दे रहा हूँ अगर आइंदा ऐसा कुछ हुआ ना एक मिनट जेलर साब आप ज़रा शान्त हो जाएए ये हमारे आपस का मामला है आपस महीन इप्टा लेंगे क्या खैल है बिलकुल ठीक खैल है सुना था हर सेर पर सवा सेर होता है और हर चोर पर मोर होता है आज ये बात साबित कर दी तुम लोगों रजबाई क्या है एड़े का निशाना बेवड़े की ताकत और ये खोबड़ी की खोबड़ी का चमतकार ये अगर तीनों एक जगा मिल जायना तो रहा चलते आदमी की आँख से सुरुमा चुरा ले और उसको पता नहीं चले तो आप पुछेंगे पकड़े कैसे गए तू पता बे जेल में थे इसलिए पकड़े गए बाहर होते ना तो ढूंडते रह जाते लेकिन स्कीम बहुत बढ़िया बनाई थी तुम लोगों ने चक्कर में आगया मैं भी अरे अपने खोपड़ी का दिमाग खूब चलता है लेकिन क्या है कभी इसका पासा कभी ठीक नहीं बैटा एक बात बात पूछो पूछो सुना है कि तुम छोटे छोटे बच्चों को किनाप करके बहुत माल कमा लेते हो माल तो सभी कमा लेते है पर तुम नहीं समझ पाओगे इसकी समझदानी वो थोड़ी कमजोर है बहुत यह उपर का जो माला है न यह खाली है खाली जगाओं को भरना मुझे अच्छी तरह से आता है मुझसे दोस्ती करोगे विस्की पिलाओगे टेली तो दोस्ती हो ली टेले काम पीरा गिलास में डाल ओ काली साला इसको भी दे चेर्स बताओ यार क्या विकास तर्म का खर यही है लेकिन यह फूल किसने मेंजे है अब उन तो पड़ा लिखा नहीं है साब यहाँ पे लिखा है खुदी देख लीजिए अब मुझ पर काम्याब नहीं होने वाली समझी कितना भाव खाता है पर मैं भी छोड़ूंगी नहीं कितना मुझ पर भाव्स कितना क्युं चात आरे you इस vivreा से बोलो नким personnage chat अधिटकिन mg j mới progress देखो, देखो तुम्हेब भोल्लाई होगा तुम्हारी खामोशUs मुसे सहीग नए जा दी बोलो ना बोलो जवाब खो Vिकाज तुम्हेब बोलाई होगा मैं झुम्हें जवाब सुनना चाहतिय। आज बढ़ाऊ ना डाट। माली काद बेवे, टोफ़ाऊच इंज्जॉ दाओध। यह कैसी दिवानगी है, ज्यो इस तरह उसके पीछे भाग रही है। पागल हो गई है क्या हाँ मैं पागल हो गई हूं। दुकास के प्याह ने मुझे पागल कर दिया है। तो तो जानती है ना सलमा, कि मैंने आज तक जो चाहा वो हासिल किया और मैं विकास के प्यार को भी हासिल करके रहूंगी लेकिन इस तरह उसके पीछे भागने से, वो तुझे मिल तो नहीं जाएगा ना देख, वो तुझे जान पूच के सता रहा है वो जान पूच के मुझे सता रहा है, मैं जानती हूँ, अंदर यंदर वो भी मुझे प्यार करता है देख, अब ये सच है या जूट, इसका पता लगाने के लिए तुझे उसके दिल में जाकना पड़ेगा But how is that possible? किसी के दिल में क्या है, हम कैसे जान सकते है जानना चाहती है, मेरे अब्बु ने एक ऐसी गोली बनाई है, जिसको खाते ही इंसान सच बोलने लगता है क्या? तु सच बोल रही है ना? हाथ कंगन को आरसी क्या? ये ले, आजमा के देख ले लेकिन इसको अजमाए किस पे? देख देख निलू फर आ रही है, आज इस मोटी को हलाल करते है चल हाई पानिका, हाई सल्मा, हाई देखो ना कितनी गर्मी है अच्छा है ना, तेरे सारी चर्बी पिखल जाएगी क्या? तु छोड़ ना, इसे तो मजाग करने की आदत है चुपशश्मू ले, तु कोल्ड रिंग थैंक यू पीपी तुम भी प्यो ना? हाँ, तू भी ना? कुछ हुआ क्यों? क्या होने वाला था? नहीं, नहीं, कुछ नहीं हम लोग तो यह डिसकास कर रहे थे के जवानी की दिनों में सब के दिल में कुछ-कुछ होता है तेरे दिल में अभी तब कुछ नहीं हुआ हाइ, जबसे मेरा सपनों का प्रिंस चार्मिंग मेरी जिंदगी में आया है मेरे रातों की नींद और दिन का चेंद दोनों गायब हो गए है उसका दुबला पतला कद मेरी आँखों के सामने पूरा दिन लहराता रहता है लेकिन वह है कान, मेरी सपनों का राजा है चार्ली क्या? इस्क्यूज में आपता चाता क्यों है तुमने विकास की कोल्डरिंग में दवा मिला दी है ना? सिरफ विकास के कोल्डरिंग में नहीं, तुम्हारी सहली के कोल्डरिंग में मिला दी है हाँ क्या उिकास क्या लुमने विकास लुमने विकास क्यास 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 यह कैसा नशाद नशा है यह धड़कन मेरी जवाँ है सासों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तुपा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवाँ है सासों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तुपा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवाँ है यह कैसा नशा तु मेरी जवाँ है ऐसे न देखो मुझे को पिया घबरा रहा है मेरा जिया तुमसे यह दिल कह रहा है ओ छोड़ो सनम यह शर्मो हया यह प्याद है न कोई नया सदियों का यह सिलसिला है आलम है यह देखोदी का दिल मेरे बस में कहा है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवाँ है यह कैसा नशा नशा है यह कैसा नशा है ऐसे न लो तू अंगडाईया बढ़ने लगी है बेताबिया मौसम भी है आशिकाना हो यह रात और यह तनहाईया दसने लगी है पुरवाईया मुश्किल है अब दूर जाना मैना भी तुमसे कहूता वो तुम समझना किया है यह कैसा नशा नशा है यह धड़कन मेरी जवा है सांसों में बस जा तु मेरी दिल में उठा तुभा है ।बु की ज़ाईया यह जो तुमसे इश्या चील मेरी ज़ाईया यह जो जो यह जो जो सिजे geographical यह सकू जोच PIRP लोईया Daddy!? पजंगी काका आप हाथ मत लगाए चाहिए आप किचन में जाए जैसी तो हार मर जी मुना बेबी ये सब क्या हो रहा है टैडी मैं खाना बनाना सीख रही हूँ और आज के बाद आपको सिर्फ मेरे हाथ का खाना खाना पड़ेगा चलिए शुरू हो जाएए शुरू हो जाएंगे शुरू हो जाएंगे वागर सबसोपहले आप एक बात मुझे पताइए आपकी तबीयत ठीक है मतलब यह के किचन यह खाना यह वो क्या है के डैडी डैडी अभी हर लड़की को एक ना एक दिन तो अपने टैडी का घर छोड़के जाना ही पड़ता है न हाँ और अपने पती के घर जाकर उसे खाना बनाना ही पड़ता है हाँ तो मैंने सोचा क्यों ना अभी से अभी से प्र touch shaking है अच्छा में एकिश डैड़ी। मैंने शादी करने का फैसला कर लिया है तो आपने मैं कॉलिज में पढ़ती हूँ और मेरी उमर 21 साल की है स्वाइम अडाल्ट मतलब कि मैं बालिक हो चुकी हूँ और इससे क्या होता है इससे यह होता है डैड़ी कि मैंने सोच समझ के अपने पूरे होश औहवास में अपने लिए एक लड़का पसंद कर लिया है मैं यह चाहती हूँ आप उसके घर जाकर मम्री पापा से मिलकर शादी की तारिक पक्की कर दे मतलब यह आपने अपने मरजी से आपसंद कर ली है ओने शादी मेरी है डैड़ी मेरी कोई भी रुकावट डाली, तो मैं लड़के के साथ भाग जोँगी अरे और आप मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाओगे हाँ ज्यादा से ज्यादा होगा क्या कि एक तो साला प्रूठेर होगे लेकिन क्यूंकि मैं आपके एकलोती बेटी हूँ आप मुझे मना कर घर वापस ले आएंगे लेकिन अगर आपने ऐसा नहीं किया तो मेरा बेटा यानि के आपका नाती दफा नंबर दफा नंबर क्या डैड़ी यार इस वक्त तो बिल्कुल याद नहीं आ रहा मुझे खेर कोई बात नहीं वो तो मेरा वकील बता देगा उस दफा की तहट आपके पूरी जाइदात का मालिक आपका नाती ही होगा बस बेटी बस बस आप वाकी एक जज की बेटी हैं यह हम मांग गए यह हुई ना बात बाइद वे लग्के का नाम क्या है विकास वर्मा दादी मा अरे सर आप और यहां अरे तु इन्हें जानता है अरे दादी मा वो मॉनिका है ना जिससे मैंने गुर्णों से बचाया था वो मेरी बेटी है जिसकी इज़त को विकास ने आपनी जान पे खेल की बचाया था नहीं तो यह जानने आया था कि किस शेर का बेटा है जिसे मेरी जिद्धी बेटी को आपने काभून कर लिया आंटी आप मेरी बेटी को अपनी बहू बनाना पसंद करेंगी अगर विकास राजी है, तो मैं इस रिष्टे को बजरंग भली का सबसे बड़ा उपकार समझूंगी हे पवन पुत्र, मेरे विकास के जिवन में जितनी खुशिया आ रही है सब तुम्हारी कृपासे हैं, उसकी खुशियों को बुरी नजर से बचा के रखना, जीवन की हर परिक्षा में उसे सफल करना ठैंक गॉड हमारी ग्रूप की सभी लड़किया पास हो गए मोना, मोना, साइंस फिकल्टी का रिजल्ट निकल आया है और विकास ने पूरी उनिवरस्टी में टॉप किया है और जानती हो उसने आई पीएस का एक्जाम भी पास कर लिया है यहाँ तर लाँ यहाँ तर राँ तर राँ पुर जर तर एक राँ तर जर लाँ जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जानम मेरे हमदम मेरे जिन्दगी कि षानम मेरे तो जानम मेरे जिन्दगी मेरे जिन्दगी दर्द जाता नहीं, चैन आता नहीं खसम से जागते हैं, हम तो रात भर छा रहा है नशा, आ रहा है मजा धड़कनी दिवानी, हम भी ये बेखबर जाना मेरे हम दम मेरी जिन्दगी तुम मिले तो ऐसा लगा मिल गई दुनिया की हर खुशी जाना मेरे हम दम मेरी जिन्दगी और है मेरे, आई ए। जाना दो रहा हैं, हम एल ए। और हम दम मेरी जाइसे, नशा दो चाहतों का सिला, खुब हमको मिला खुशी से जूमने दे, अब तो दिरुबा प्यार के दर्मिया, होंगे सपने जवा जनम जनम न होंगे, मिलके हम जुदा जनम मेरे हम दम, मेरे जिन्दगी तुम ले तो ऐसा नगा, मिल गए दुनिया की हर खुशी जनम मेरे हम दम, मेरे जिन्दगी जनम मेरे हम दम, मेरे जिन्दगी तुम ले तो ऐसा लगा, मिल गए दुनिया की हर खुशी मॉन्टी, मॉन्टी बेटे, कहा गए तुम? आजा, आजा, शावाज, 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 आरे बेटा, जानते हो कौन हम आपके, हम आपके डागा अंकल हैं यह देखो, आपके लिए क्या लेगा है, यह देखो, इसाली चॉकलेट्ट्स मॉन्टी, मॉन्टी, मॉन्टी तुम? गुड मॉनिंग, सिर, मैं यहां सो गुजर रहा था, सोचा आपको मिलता जाओं आप कनाती है ना? बोला प्यारा बच्छा है Very nice boy यहाँ तुमारे आने का मकसद, क्सलिए आए हो तुम? मेरे आने का मकसद तु आबे जानते हैं सर मेरे प्रैक्टिस में आज तक मैं कोई केस हारा नहीं मुझे डर है कहीं मेरे करियर में कोई दाग ना लग जाये राजू भटनागर जिल की सलाखों से निकल कर एक शरीफ शहरी की जिन्दगी गुदार सकता है राजू भटनागर लाग बुरा इंसान सही लेकिन एफसान की खीमत चुकाना जानता है एक हसते खेलते मासूम बच्चे को तुकडों में बदलने वाले हैवान की जिन्दगी को रिश्वत से खरीदने आए हो जस्टिस सतेन जिन्हा के समेट को खरीदने चाहते हो अब तक तो मैं तुम्हें एक खुदगर्ज और लालची इंसान समझता था मगर आज पता चला कि तुम्हें एक निहायत जलील गिरे हुए और घट्या इंसान जी चाहता है कि तुम्हारी वकालत की प्रैक्टिस के रिश्टिस को जब करा दूँ नवाओ जाओ यहां से Get out of here and don't ever come back Your Honor पुलिस तहकीकात और फॉरेंसी जाच से यह बात साबित हो चुकी है कि वो बच्चा से धिल्चामदास का ही था जिसका किड्नैप और मर्डर राजिव भटनागर नहीं किया था यह नहीं वो फाइस जिसमें राजिव भटनागर के खिलाफ सारे सुबूत हैं इस वहशी दरिंदे के लिए तो फासी की सजा भी बहुत कम है इन रिपोर्ट को स्टडी करने के लिए अदालत को थोड़ सा वक्त चाहिए लहाजा अदालत अपना फैसला तीन दिन बाद चुनाएगा जैज साहब जैज साहब जैज साहब उस कोर्ट के जजज के घर में मैंने चायज जरूर भी है ये मुकदमा खत्म हो जाने के बाद उम्मीद करता हूँ के ऐसा माकाब भी मुझे देंगे शौर हम आपकी खाहिश को पूरा करेंगे थैंक यू अदालत ने आपको छोड़ दिया तो मेरे घर में और सख्त सदा दी तो जेर में जियाँड का फैसला तो आप ही के ख्लम से लिखा जाएगा ठीया बिल्कुल मेरा ख्लम जब कोई अदालत का फैसला लिखता है तो उस पर मेरा नहीं इनसाफ का हुका होता है ओ, अच्छा अच्छा तो फिर आप अपनी उस इनसाफ की ताकत को बता दीजेगा, कि राजु भटनागर जो है, वो दोस्तों के दोस्त है, और राजु साब, आप मुझे धंकी दे रहे हैं? बता हुए धंकी दे रहा हूं? मैं तो गुजारिश कर रहा हूं, रिक्वेस्ट कर रहा हूं आपसे ऐसी ही गुजारिश ऐसी ही रिक्वेस्ट लेके आपके वकीर मेरे घर आये थे और इसके बावजूद आपकी इतनी हिम्मत कि आप इस कि गुफ्तकु मुझसे करें। अरे नहीं नहीं जैसा मैं तो मैं तो आपको सिर्फ ये बताना चाहता था कि राजू भटनागर जो है वो कुयाम आदमी नहीं है। एक बात और सुन लो राजू भटनागर कानून की नजर में तो तुम गुनेगार हो ही। आज इंसानियत की नजर में भी तुम गुनेगार हो गए हो। तुम तो कहता था कि दो चार पेशी दो चार सुनवाई और मामला फिनिश। अगर मुझे सजा हुई न तो बनेगा तु भी। गुस्सा करना सेथ के लिए बहुत बुरी चीज है। अरे क्या रिलेक्स। देखो। इस केस की चावी जस्टिस सिना के हाथ में है। वो चाहें तो तुम्हें बाइजज़त परी कर सकते हैं। और वो चाहें तो तुम्हें फांसी के फंदे बलटका सकते हैं। Do you understand what I mean? Huh? Do you understand? Yes, I know what you mean. अरे क्या राजु भाई नौ कलाक से राउंड पर राउंड मार रहे हो। बोलो तुसे क्या परिशानी है यार। अरे दोस्ती की है तो निवाना भी सिखो यार। अरे आप उनको मालू है राजु भाई को क्या हुआ है। क्या हुआ। तद हम लोगों की रहाई का दिन है। जेल से जा रहे है। इसलिए राजु उखाई थारा उदास हो गए। बाहर निकल कर तो तुम लोग वही छोटा मोटा काम करोगे। कितना कमा लेता हो। राजु भाई बुजरुगों ने कहा है कि आवरत से उसकी उमर और मरत से उसकी कमा ही नहीं पूछनी चाहिए। ने, मेरे पूछने का मतलब कुछ और था। बाहर निकल कर अगर मेरे एक छोटा सा काम करोगे, तो उसके बदले में पांच लाक रुपे दूगा। पांच लाक। तीनों को पांच पांच लाक। पांच पांच लाक। करना कै? केड़नाप करना है इस बच्चे को। अगवा करना है इसे। एक बीड़ी पिला। अरे जेब में पासो, पश्पने और बीड़ी मांगता है। मांगनी की आदत पड़ गई ना, चोर चोरी से जाता है, हेरा पेरी से थोड़ी जाता है। सलाम सब। यह हमें सलाम करने वाला कौन पाइदा हो गया। क्या है वई? वकील साब ने आपके लिए गाड़ी भेजी है। वकील साब? वो वकील की अपने फीस नहीं दिय था न, उसने अपने को सजा करवा दिया था। लगता उसने गाड़ी भेजा। नहीं जी, यह डागा साब ने भेजी है। ओ, डागा साब ने? वह वकील साब जो बातों के सच्छे हैं, दिल के अच्छे हैं, शकल के लुच्छे हैं वह वकील साब, वह अच्छे, उन्होंने गाड़ी बेजी है, डर्वाजा कॉलो गाड़ी मटढ़ है ना पहले कभी, चलो चलो, आखो है, तरह, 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 बाड़ यह नोट असली है या डुपलिकेट है, खुद हाथ बढ़ाओ और देख लो रे यार, बिलकुल असली है, लगता है अभी अभी नासिक के टाकसाल से निकाल कर लाया है गरम है क्या, अरे एकदम गरम है यह फाइल है, इसमें लिखा है कि बच्चा कितने बज़े सोता है, कितने बज़े उठता है, कितने आंस दूद पीता है, दिन में कितनी बार पीता है उसके घरवाले उसे कब और कहां घुमाने ले जाते है लेकिन याद रहे, मुझे बच्चा 24 घंटे के अंदर चाहिए नहीं तो नहीं तो Anyway, मेरा प्लान इस तरह है एक मिनिट वगिल साब हम लोग काम करने का इस्टाइल ऐसा है, कि काम तुमारा, पिलान हमारा Correct, यह अपना यार खोपड़ी है न, इसकी खोपड़ी की चक्की जब चलती है न, तो भगवान भी शैतान को याद करना शुरू कर देता है क्या करता है शैतान भी भगवान को याद करता है यह बगाबर है Correct हाँ, सुनो शेरा वाली, जोता वाली दर से तेरे कोई, जाए ना खाली बिगडी बनाती है तू, सब के काम आती है तू सुनो शेरा वाली, जोता वाली दर से तेरे कोई, जाए ना खाली बिगडी बनाती है तू, सब के काम आती है तू सुनो शेरा वाली, जोता वाली दर से तेरे कोई, जाए ना खाली तेरे मन में है क्या किस दू है पता हो तेरे मन में है क्या किस दू है पता कुछ होता नहीं तेरी मर से बिना हो हमने बस यही मां की है दूआ हमने सपनों का संसार दे चाहे दिल जिसको वो प्यार दे सुन को शिरा वाली जोता वाली दर से तेरे कोई जाए ना हाली किस दो मां कुछ हा आए जना हाली ऑा है किस दो भाली जाए जाए जगे जाए भाली जाए उना हाली जाए ठारा लाए जाए जाए जाएлек कोई धून्दे यहाँ कोई धून्दे बहा तिरे भरती गगन तिरे दोनों जहाँ ओ आय हम तो यहाँ बस ये सोच के तू बना देगी अपना भी का सुन ओशेरा वाली जोता वाली दर से तिरे कोई जाए ना खाली बिगड़े बनाते है तू सबके काम आती है तू सुन ओशेरा वाली जोता वाली दर से तिरे कोई जाए ना खाली सब्सक्राइब दोचता वाले विकड़ी बनाती वैं तू सब्सक्राइब आती वैं तू सब्सक्राइब आती वैं तू आज तो कमाल हो गया पुलिस कॉलनी से बच्चा तो चुरा नहीं पाए अपनी जयान बजाकर भागना पुड़ा खोपड़ी की खोपड़ी यहां अटक गई अब मुझे कुछ नया आइडिया सोचना पड़ेगा अब आइडिया वडिया सोचना तेरा काम नहीं है ब्योड़ा तू ब्योड़ा पी सोचना काम मेरा है अबे मुझे चालेंज मत दे मेरी खोपड़ी की इंजन में यह बेवड़े का पेट्रोल जाने दे फिर देख मेरी आकल की गाड़ी कैसे दोड़ती है यह लो अबे यह क्या है सिर्फ उबले हो चने यह एडा को गोड़ा समझता है क्या आज तक तो यही कहते थे अचानक हाजमा क्यों खराब हो गया अबे अपने पैजामे में रहका बात कर क्या किसी अच्छी होटेल से तीन तंदूरी चिकन तीन चिकन फ्राइ तीन चिकन ल इतना लंबा ओर्डर तो दे दिया अब यह बिल तेरा बाप चुकाएगा के मेरा बाप चुकाएगा अरे बिल देने के लिए बड़ा दिल होना चाहिए दिल लेना चाहिए जब केब में नोट भरे हो न तुमाही अबले हो चैने नहीं खाने वाला हा बोली यार क्या आपन के बाप का क्या जाता है तेरा मतलब वकील साब का सारा माल जो है वो तेरे गले की कटल में उतार दे वे अब एक तो वैसी हम लोग पुलीस की ब्लैक लिस्ट में हैं ज्यादा हुशारी मत करो नहीं तो पब्लिक को शक हो जाएगा एक तो वैसी वो बच्चे को पुल अपने नाना मतलब जैस्टाप के बंगले पर रहने को जाता है हा तो क्या हुआ अरे यार समझने की कोशिश कर वो बंगला मड ऐलन पे है और सिर्फ दो पैरेदार है और नोकर पीछे पीछे कोटर में रहते हैं क्या अरे जियो मेरे लाल दारू पीके तो तेरी खोबडी क जूबडी में ट्यूब लाइट जल जाजी है और डाल पे यहले जल्दी से लंबा घूट मार ले लाल पर ही अंदर जाएगी ना कुछ ने कुछ बाहर नाचते निकलाएगा यहले पाट पिले क्या हुआ अरे अंदर आग लग गई है अले आईडिया अगर ऐसी ही आग जच क्यों बंगले में लग जावे तो जल्दी करो जल्दी फित्मानी लाओ आँ में तक रही है जल्दी स्वाफ भुजाओ क्या अग लगी है वह अपे तारीफ करा अरू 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 बापरे क्या अग लगी है अरे ये भी कोई आग है ये तो यू बुझाएगी तू बिटवाएगा ये एक ने पांच वर्वेकट चाहिए इसको बुझाने के लिए आप लोग बहसी करते रोगे या कुछ करोगे भी है क्या करेंगे ओफो आख बुझाएगा आख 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 हम लोग फोन करका आते तू आख बुझाएगा तू इदर पीजा रहा उदर जाण पूरा भंगला देख लिया बच्चा तो कही नजर नहीं आ रहा है तून्हे बच्चे की फाइल देखा था ना उसका नाम क्या है ऐन्च ने लो मॉन्टी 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 अपियो बच्चेक आवास दराहूं आ, अच्छा, मॉन्टी है? मॉन्टी वोल्टी मॉल्ट वोल्टी वोल्टी ये क्या कर रहें आप? आई? क्या कर रहें आप? पानी देला वो फो आज यहा नहीं यहा लगी है मॉल्ट मॉल्ट ज़ए को पकड़ेंगे आप के कहा जारें आप आलो, आलो! आलो! कुछ इस पटा चाना? जी डड़ी, फायर मेन के भेस में वो तीनो किडनैपर ही थे, कुछ ही दूर उनके कपड़े भी बरामद हुए, लेकिन, लेकिन ये पता नहीं लग रहा कि इस सब के पीछे उनका मकसद क्या है। आपका नाती हमारे पास, सही सलाम होते है। कौन हो तुम। किडनैपर। हमारी बात मान लोगे तो बच्चे को खरोच तक नहीं आएगी। वरना। मुन्ने के बदले में कितनी रखम चाहते हो तुम। दो दिन के बाद सब मालूम पड़ जाएगा। तब तक खामोशी से दूसरे फोन का इंतजार करो। और हाँ, बच्चे को ढूनने के कोशिश मत करना। वरना उसकी जान को खत्रा भी हो सकता है। हला। हला। यह उसे किडनैपर का फोन था। क्या चाहिए इसे। बेड़ी क्या चाहता ये। कितनी पैसे चाहिए है इसे मेरे मुन्नी के बतले। देव हाना। देव दीजिए न३ा। बेचाए जीटकु था। विखास। अगर मेरे मुन्नी को कुछ भी हुआ न तो मैं तुम्हें कभी मातनी करूँगी। किदेका मातनी करूँगा मैं। बेटी, बेटी मेरा मुन्ना मेरा मुन्ना रो रहा होगा उसे भूख लगी होगी मैं अपने मुन्नी के बगेर नहीं रह सकती में बार जाऊंगी मुझे मेरा मुन्ना ला दो मेरा मुन्ना ला दो वे यह तो सलाब बहुत चालू चीज है, अबे, आख मारता है आई बहुत द्रोमेंटिक माबाप की अवलाद मालूम बड़ता है अबाप अबे, क्या गड़ी गड़ी आख मार रहा है, आख माने का नहीं चाल, कड़ा हो जा, आभी आप उन कपड़े बत लेंगे, मैं तेरे को हीरो बनाता हूँ आजा लेट जा पाउं सिधा करना अबू, अरे यार मैने भी अभी चलो यह यह पाइने करना यह यह पायर आई दूसरा आई शवाशा आई शवाश यह वी ना साला क्या दिख रहा है बिल्कुल मेरे जैसा हीरो है ना, बिले प्योड़ा इसका कुछ करना वो पेट पूजा जल्दी करना यार कितना टाइम लगा रहा है दूद का बाटली तयार है दोस्त, अभी पिला देता हूँ आ, आ रहा है तू छोड़ मैं पिलाता हूँ आज़ा आराम से पिलाना यह ले, दूद्ध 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 पिले यह ले आरे शकर डाला है कि दी यार? दो चमस शकर डाला है यह ले पिले एक मिनट, एक मिनट चकर, गरम तो नहीं है गरम? अभी करता हूँ पैर रहे तू इदर इसे पकट अरे जल गया जल गया जल गया मेरा सर इतना गरम है गरम है बुशता है अरे अरे आरी तुने मँझे माँआ क्या करता इसने मेरेको क्यों माँआ तूने मुँझे मारा तुने मेरे सर्के वोपर इप यूymine इसने मुझे चेक करने के लिए बोला था तुमारी वज़ेसे लुने लगा है चुप कराओ इसको आहे पर चले ना चुपो जा बेटे ऐसे तो मैं नहीं चुपोने वाला I modify these चुप करें इसे ढे जाना चुपो जा मर दिया न रात भर उता रहे गा ना खुट सुए ह ना मकूशन दे गा चैसे रोएगा अभी आइडिया निकालता ultimate पहले घुट मारने दे मेरे को खाली है आइडिया चाहिए तो बोतल भी चाहिए अभी मैं बोतल लाता हूँ रास्ता किदर है? इदर है हारे हा रास्ता तो मालूम नहीं है आइडिया देगा ये लिगी साहब हेलो रास्ता प्लीज क्या चाहिए साहब फोन करना है साहब दस बज गए है मुझे दुकान बंद करनी है पहले अपना मूब बंद कर ये ले साव रूपिया दुकान एक गंटे के बाद बंद होगी फूट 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 का नंबर है? हाह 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 हालो अरे ये कैसा बच्चा पहिदा किया है? ना दूद पीता है ना सोता है रोता है कान हो तुम? हम वही लोग है जिसने बच्चे को किडने अप किया है क्यो रोता है वो? देखो देखो भैया दूद में श्यक्कर कम होगी यह दूद बहुत करम होगा कोई नकोई वाजाता है जो जोब दूद नहीं पी रहा बहुत रो रहा है किया मेरा मुन्ना रो रहा है अरे रो रो किया हमारे दिमाग का दही trap बना दिया है उसने अब उसको सुलाओ कैसे? सुनो, सुनो, वो ऐसे नहीं सुएगा आप, आप उसे प्यार से गोट मिलेकर तीरे से उसकी पीट से लाए फिर उसे लॉरी सुनाएंगे तो वो सु हो जाएगा लॉरी? ये लॉरी क्या होता है? लॉरी, लॉरी काना भीया अच्छा लॉरी, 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 लॉ हाा, हशल रैरो हाद तू क्या हस्रा ए हस्रा हो तुम दोनों पर एक बच्चे को नही चुप करा सकते के और खुद को बड़े तिस मारखा समझते हो क्या है तू 40 मारU चान था, तू चुप कर दिंतनी को दिखा इसको अबे मेरी मा ने मुझे क्या गा के सुनाया था मेरे को याद नहीं और मैंने आज तक किसी दूसरी औरत को मा बनाया नहीं तो मेरे को क्या मलूँ मैं समधिया लोरी वो होती है जो महमूद ने कुवारा बाप ने बच्चे को सुनाय थी वई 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 अभी अपन की खोपड़ी में थोड़ी थोड़ी लोरी घुमना शुरू हो गई है सोजाना तो सोजाना सोजाना वई सोजाना अबे अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तुह है पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हाँ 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 बाप हमारा अबे अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ काहे तु बोर करे रे बचुवे काहे तु बोर करे क्या चीज पता है तु बचाया बला है तु अब उनको गरम मत कर यू नाक में दम मत कर अबे ऐसे चिलाएगा तु ये सोईगा कैसे तो क्या करूं वही ऐसे गा ऐसे सोजा तु मेरे जानी ये होगी महरवानी मत और पिला पानी याद आई हमें नानी जब तक न मिले माल तु है आक का तारा अबे अब क्या हुआ क्यू है रोता हुआ हम कुझे जान गए तु है पहुचा हुआ चुप हो भी जा तेरी तो मत फाओ खा तेरी तो पंगा न ले तु हमसे शाना न बन कसम से हम आज कल है कड़के पैसे जो गिरे जड़के चल देना फिर ऐ लड़के पतली गली पकड़के अब सोबी जा हमको भी बाड नींद ने मारा अब अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हां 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 अपने बज़े बारा हां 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 सरदर्द है सारा अपने बज़े बारा हमने तो यह माना के तु है बाप हमारा बाप हमारा सो जाजना तो सो जाजना सो जाजना हए 속 जाजना वाह। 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 बजरंग बली, मेरे भक्ती में कमी रह गए है, तुम मुझे कश देदू मेरे मॉंटी की रक्षा करना, मेरे मॉंटी की रक्षा करना, तुम्हारी सवगंद, मैं उस वक्त तक अन्न का दाना नहीं खाऊंगे जब तक, तुम मेरे मॉंटी को सही सलामत वापस नहीं लाओगे, मेरे मॉंटी की रक्षा करना, प्रभू। कि र Bundes भी ठक्षा करना प्रभू। बिल続े मैरे मॉंटी की रक्षा घब तक हुआ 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 है अबयो भूणे तेरा नाशा तयार हुआ की नहीं पर बना रहा हु यार बेजा काय को काता है अबये जल्दी बना नहीं तो ये नाखून के साथ उंगली भी का जागा शला अबे, क्या करता है बे, मुपे धुग रहा है इदर तुक, बोट आलो, साला कजरपटी के वलाद देखूं, क्या हो रहा है भारत देश में ए घोपड़ी, तेरे को तो अंग्रीदी पढ़ने को नहीं आता रह किसको पढ़ना नहीं आता है बे नहीं, मेरे को नहीं आता है पढ़ना नहीं आता तो क्या हुआ देखना तो आता है, वह भी इस्टाइल से अब क्या हुआ? अब यह क्या है? इतना धुगता कोई तेरा मुँए के बालती है बै? अरे मैं तो उज़र धुग रहा है चाप मारुका शाला, जूठा कहीं का कमाले? शारपाई मालता रहाता है तेरा साला अरे, वो तो बच्चा थूख राता बच्चा! अरे बच्चा! आपरो! पगला चिले! अरे वे, क्या करता? अब लुका बढ़ना का करता है अरे यार तुम जगडा करोगे या बच्चे को डूंडोगे मैं इस दर्वाजी सा रहा था भी अरे उधर क्या देखा है इधर जल जल खुपड़ी इधर से देखा था बच्चा कितना चला देख रहा था अभी कितना था? बच्चा पुखा बटचा अंदर जाक रहा है वो रहा है बच्चा अरे खुपड़ी पकला अे अपे ये गिर जाएगा अरे गिर गया तो अपने पंद्रालाग कह है है सते मैं बगड़ता हूँ आचा बहुत लगा क्या रही फिट से लग गई सर पे खोपड़ी की खोपड़ी तो पंचर हो गई ने ने अभी बाकी है अच्छा चेक लगा उठा मेरे को अरे वो तो जा रहा है अरे घ्रिया कुपड़ी तुझे इससे लगी थी न यह रहा हटा दिया अभी क्या करेंगे कुदते है उदर हाँ मैं नहीं कुदने वाला अरे कैसे नहीं कुदने वाला अब भी अभी अभी क्या वान टू थी और कुदना अरे नहीं मेरे टर लगता मैं काम करता हूँ मैं शीडी से जाता हूँ तू लौ अशीव जाओ अरे तुम्हारी आने जाने में हमारा बच्छा नी कर जागा वो देक तुआ डांड रहा का मेरा शाल。 खोपडि तुए काम कर आग बं कर ले। आग बं कर ले। रेडी। वान तू अज़्त्री बच्चा खोपडि कहा है? खप खोपडि कहा है? खोप खोपडि रहाा अल्य चलो आइ, एइ, ऐए, इए, आओ, आух अज़ तरieten कि दो को ब्रीट किद क्यों कप जड़क्या, कि दो जड़ादी हिला आइ, बहस्ट कि भी हिंआ वाके ड के आइ, सलम आग Bacon अरे यार ये छोटु और मोटु कहां गायब हो गया यार खोपडी कहां गायब हो गया यार पता नहीं कहां थेले जा अरे हट अरे अरे साले मैं क्या तेरे को भिखायरी दिखाई दे रहा हूं नहीं तो और क्या है तू का.... अभआस मत करना तु कितना बाच मार रहा है... जानां जाना करने वो छोटा सा कपुर की गोली की तरह गायब हो गया है सलाम साहब, क्या मांगता है, रम विस्किया बियर कल रात ठीक दस बजे इस दुकान से एक फोन किया गया था साहब, शराब की दुकान है, बेवडे लोग बोटे लेने से पहले टेलीफोन घुमाना शुरू कर देते हैं मेरे लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि इस दुकान से कल रात दस बजे किसने फोन किया था दस बजे, साहब दस बजे तो मेरे दुकान बंध हो जाती है हाँ, याद आया साहब, उसने मुझे सौ का नोट दिया था किसने? कालिया ने? कॉन कालिया? वो दिन में तिन-चार बार दारू की बोटले लेने आता है कॉन है वो, कहां रहता है और कहां मिलेगा? सार मैं जानता हूँ वो इधर तीन-चार दिन हुए रहने को आया है कि इधर रहता है वो और इस वक्त का मिलेगा साहब सामने वाली बिल्डिंग है तौफ फ्लोर पे का या सी हो और उदी नहा है व बंसे अमन आा मिले वा एक यं ग्राइब को अम पैवे वहा है । जा कहा गया, सारे बच्चा कहा गया, समझ मेंने आखे, तो यह काम कर तू हटना यार, तू यह बजु देख, मैं साले को यह बजु देखता हूं, और तू इधर ही खड़े तू किधर जा रहा है, काड़ा है इधर, नीचे नहीं देखना हो, चारो दरब देखना किधर है, कैसे काड़ जा रहा है, काड़े को रात को, हम लोग दूद पिला रहे तो नखरे कर रहा था, यहां काड़ काड़ा, आजा, आजा ने भाग जा, पता नहीं क्या चीज का बना वा यह बच्चा यार अंधे हो, क्या देखके नहीं चल सकते हैं? मैं अंधा हूँ, मुझे कोई दिखाए? अक्टिंग करते हूँ? नहीं, अक्टिंग नहीं करते हूँ, उनका कहने का मतलब है, कि जो वो कर रहा है, वो ने कर रहा है मतलब मैं अपने आपको खुले हम चेड़ने दू? अरे तु समझाना यार! अरे हमें अपना काम करने जे मा! मैं तुमारी माद दिखती हूँ? एक तो लड़किवकों का मंदिर में आकर छेड़ते हो, और मुझे मा कहते हो? Arim ağ daim! यह उन्हाराइम को! आरे नहीं! आरे! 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 विक्रम सिंग के परिवार का सुर्फ एक ही सदत से जिन्दा बचा है ये बालग जो तुम्हारे हाथ में है इसको खत्म करके मैं अपने वंश का राज काईम करूँगा कृपाल सिंग नहीं साना पती जी मैं आपके हाथों इस बालग का वद नहीं होने दूँगा अगर तुम बीच में आओगे तो मैं तुम्हारे भी खत्म कर दालूँगा कात कैसा लगा सर वेरी गुड बहुत अचा किया अब टेक करेंगे असली बच्चे को लेकर आओ सर असली बच्चा सर वो अभी आता ही होगा अरे इतना टाइम हो गया जल्दी बुलाओ सर वो क्या है कि उसकी मा उसको इंजेक्शन लगाकर सिधे यही आ रही है यही आ रही है सर यही आ रही है अरे मुझे पहला नेलायनी जी की शूटिंग पे जाना है अरे बच्चा बच्चा चला रहा है इसके साथ तो कोई भी नहीं है लेकिन मुझे क्या करना कोई भी नहीं है तो मेरा काम तो शूटिंगा पूरा हो जाएगा बच्चा बच्चा अब तो तेरे नसीब खुल गए तो स्टार बन जाएगा अरे बदन जूट गया रहा अरे यहां तो शूटिंग चल रही है अरे यह फिल्म सीटी है यह शूटिंग नहीं चलेगी तो क्या रम और विस्की चलेगी अमे बेवडे तेरे को हमेशा विस्की और रम किसी बात दूसरा कुछ सुजाई नहीं देता है बच्शा हा गया बच्शा ऑगया अरे वह फिल्म वाला बच्शा है अरे यहून..? यह बच्रम सिंग के परवार का सिर्फ एक सदस से जिन्दा पचा है किसी का भी बच्रु उटा कि ने करा आते पचला आमारो nights मुटा पांच मेरी कम दीनी इक शोट ले पाइजी के देजी अरे ड्रेक्टरों को भिला ओज वह ना कि ल의 tuh फाइटर क्या रहे हैं? इनको बोलो, मरो उनको! इसको पकड़तो तु, तो मानने को आ रहे हैं? क्या है? अबे पागल है क्या? ये छूत हो नहीं रहा है, खाली, हूं हां कर रहा है ये फिल्मी फाइटर है, सिर्क नजदिक आते है मारते नहीं है, देख ऐसा क्या? तो आपून मार सकते हैं? सर, देखा मैं कितना ओड़के की रहा? चुपे! यार, मुझे पहली मर्दवा पता चला मेरे अंदर कितनी ताकत है? तेरे अंदर ताकत नहीं है, वो ऐसे उड़कर गिरने के पैसे लेते क्या बाद करता है? यार, दिखाता हूँ तेरे फूट, यह देख तो पप्री तो बेखुबला दे यार अरे फिल्मी फाइट क्या करते हो, असली मारो अरे तू भी जाना? अरे मैं कैसे जा सकता हूँ? मैं तो स्टार हूँ अरे स्टार है तो क्या स्टार्डू अपना दिलता? चल, चल अलो बाल चला काई… मुझे कम्पनी के ड्रेस तो लटा दे अरे भईया, ड्रेस तो लटा दे जगहा, कसा मारा मेनो लोगो? तुन्हे आकले नोड़े हूँ मारा है, हम दोनोने भी मारा है याँ चल ठीक है याँ पेर अरे वो किदर है? कौन? अबे यार अरे पकड़े रे बुच्छ ये क्या फिलम की बुली से क्या? फिलम वाले नहीं सिकरूटी है असली गपा गप मारेगी अरे बापर बागरो ये उन तीनों की तस्वीरे है और यह उस बच्चे के, शेहर का चपपा चपपा च्छान मारो, मुझे वो चारों किसी भी कीमत पे चाहेगे। हम तु लोगन का मूँ मांगे कीमत तेप। पर हमरी दू बात तु कान खोल के सुन लेओ और काट बांद लेओ। पहला एक इक खेल्मा गलतियों कौन गुंगे तैस नहीं हो। और दूसरा एक हमका हार बर्दास नहीं हो। इए आदमी लोग हमका चाहेग है। इचारों आदमी हम लोगन का चाहेग ही और किसी भी कीमत पचाही। शहर के तमाम पुली स्टेशन में बच्चे के फोटोग्राफ्स और डिटेल्स मौजूद है, फिर भी कोई सुनाग नी मिला, उल्टा के नैपर फॉन पे फॉन किया रहा है और दंकिया दिया रहा है, शहर मानी ची आपको, शहर मानी ची आपको, शहर मानी ची ए, कहर का पापा, वो पापा अर पिचर दो, गारी के प्रेक वेल पिचर दो पिचर दो पिचर दो, पिचर दो पिचर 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 दो मार शुट्ञ यो है है वबबा बजरंगबली, तेरा लाख लाख शुकर है तुने इस बच्चे को तो बचाया, नाल नाल हम दोनों को भी बचा लिया, यार ओ पाई, वो तो जा रहे हैं, चल हम भी अपनी गड़ी की ब्रेक ठीक राईए चल चलिए, बच गए मितरा, रब तेरा शुकर है अपाई, हो आओ, हो आओ, हो आओ, हो आओ, आओ ऐख अरे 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 बहुत ठक गया ए производ मैं भी बहुत ठक गया ह। बाए, मैं हो तू बलकुर नहीं ठका तू कहां से ठकेगा? ठकेवां जिनके यहां कुछ होता है जो सोचते हैं तुए काम कर, तुछ चारव ध्यान मार, मैं ऐसा करके सूचता हूँ, दिमाग नीचे करूँ को तो थोट्स बहुत आते हैं देख, मैं भी थोड़ा सूचता हूँ, लेकिन तुछ उपर मत देख, नीचे भी देख, बच्चा है कई निकलना जाए मैं भी थोड़ा सूचता हूँ, कोबड़ी के साथ सो कर, कोबड़ी में कुछ आता है क्या नहीं क्या है? माफ करना माफ करना बोलके फिर सोगे? यह लोग तो सोच रहे हैं, सोचने दो, बच्चा ढूनता हूँ मैं बच्चा अगर मुझे मिल जाए तो पांच उसके पांच इसके दस और पांच मेरे पूरे पंदरा लात सब मेरे? अले दोस्तों से गड़्डारी करता है तू नहीं, बच्चा ढूंडूँगा मैं, लेकिन हम तीनो खाएंगे तीनो, हाँ खुपणी, खुपणी बच्चा बच्चा क्या बच्चा बार करई रहे? खुपणी, सचमुझ का बच्चा बागल होगें में ओप्यमच अपने से दूर जारहीं अबी अरे बजरनपली का भगत में उसके साथ है यह बंदर अपने बंदर लाग ले जागा अरे पकलो वहारा पकला अरे मेरा उटर लेके बाग गया अरे मेरा आउटर लेके बाग गया चुँँँँँगः खाओ लेके भी्पक डेके न बहुम मेरा लेके बंदर कर करेके ओंदरक धे फच्ञव़कर लेके लेके धने अरनबाउव घुँझग Ок प्रिटान के हट्डी तोर जी तुमको दिखाई नहीं देता है वो गाडी के आगे आगे भाग रहा था अरे आगे भाग रहा है तो क्या हुआ तुमको आखे नहीं है क्या चलो पोली स्टेशन मुझे एरपोर्ट जाना है फ्लाइट पकड़नी तो रिक्षा पकड़नी है चलो पोली स्टेशन मुझे माफ कर दो माफ कर दो क्या इसके इलाज के लिए पैसे चाहिए तु क्या कर रहा यार तुम हटाना यार बोला ना तुमको बार-बार काई को बीच में आते हो मेरे भाई के हट्टी तोड़े इसने पैसे लेने लाओ इदार सिर्फ पांस्तो अरे ज्यादा मुझसे ले लेना एक हजार रुपे दूँगा खुश अरे तुम जाओना यार मैं पटा लूँगा ये क्या है बे आज के बेवडे का इंतजाम पांस्तो अब ये खुशाट पांस्तो के चकर में अगर वो पंदरा लाग नूपे निंके लगे तो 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 मामा दुदो है मामा दुदो मामा दुदो मामा मास श्भा छिहरा जो ना देखेगी मर जाएगी रो रोके छिहरा जो ना देखेगी मर जाएगी रो रोके कोई कोई कैसे जियेगी मा, कोई कैसे जियेगी मा, बेटे से जुदा होके, चहरा जो ना देखेगी भर के कोने कोने में गुजी है तेरी एकिल सारी भर के कोने कोने में गुजी है तेरी एकिलकारी आ, सुन ले मेरी नोरी मेरी गौद में तू सोके, चहरा जो ना देखेगी अरे यार इस छोटू ने तो तिकनी का नाच नचा दिया है, कहां गया? कहां छुपा है कठोर, सामने तो आजा अरे अरे पता चल गया कि हमने इसको किड्नैप किया है अर गया आज तो उन दोनों ने कहीं हम लोगों को पैच्छान लिया ना तो मैं तुम दोनों को छोड़ का भाग जाऊंगा अरे वकवास करता है, मुग खोलता है तो अभे तेरे को देख, पुलीस को मारना देख सालाप, कुछ करो यार, कुछ को तो इधर ही यार है वो लोग, देखो यार मैं तुम लोगों को नहीं जानता, बिदको नहीं जानता अच्छा पेटा, फिर के बैट गए नहीं, उसका उपर का हिस्सा थोड़ा खाली हो गया है अच्छा अच्छा तो डॉक्टर ने कहा है कि उसको जड़ा थंडी हवा में गुमाई है तो ठी हो जाएगा जगो, तुम लोगों ने इधर कोई बच्चा देखा है? हाँ, सब, देखा है ने, मेरा मतलब है कि रोज आत को सपना देखता हूना कि मेरी शादी हो गई है और मैं दरजनों बच्चों का बाप बन चुका हूँ यह भी थोड़ा पागल है सर मैं सपने ओले बच्चे की बात नहीं कर रहा हूँ मैं उस बच्चे की बात कर रहा हूँ सबसे पहले आपको, बताएंगे सब क्योंकी हमारा करता भी है हमारा पहर से ह् क्यवा क्या बात है पागल है ना तुम्ते फ्मों यहाँ पर चल रहा है आे इलाज नहीं कहा ओ आज धूक्टर, धिक्सित धिक्सित पागलों के सबसे बड़े डॉक्टर है उनी का इलाज इनको चल रहा है हाँ उनका नम सुना है मैंने बहुत सुना है लेकिन खुली हवा में सैर कराने के साथ साथ इसके सर पर आउले का तेल भी लगाया अगरो समझे सर आउले के तेल से भी अच्छा इलाज है मेरे पास वो यह है के सुवा सूरज निकलने से पहले ना के एक नतिनी से पानी अंदर खेंच कर दूसरी नतिनी से निकाला जाए तो इनके दिमाग का सारा मेल बाहर पागलपन दूर और पैदा नहीं वा तो पैसा वाबेश अरे वा हावलदारी से पहले चौपाटी पे दवा बेशते थे क्या अरे तुम को कैसे मालूप तुम जोची अब क्या हावलदार मैं कहा तीन पागलों की बिंदो फस गया हूँ यार ताइला कौन ये दूसरा तूसरा पकड़े जाएंगे बहुत जला रहा यार अरे हावलदार जाओन अपना काम करो यार बखवान बलावक तेगा सुनो ये पागल पन के दौरे में किसी को तंक तो नहीं करता पागल को ना यार यह बोलता है कि मैं पागल नहीं हूँ खैर वो बच्चे अगर कही नजर आजाए तो हमें खबर कर देना आप जाओ तो सहीं अरे खोपड़ी धुआ अरे वो पर चुछ के आग लगी है आग बुजाब अरे बुजाब तू बुजाब मैंनी तू पर दे मैं बुजाब हम दोनों साथ में आग बुजाते हैं हाँ एक दो ते अबे क्या क्या तूब आप बुजाई उनलों क्या पड़ा आग तो बुजा दी आगी सब अजब अग साथ फ्रेक्चर कर दिया वो तो पहले ही ज़ी था हाँ पहले ही था वो की तरे आपह बच्चा की तरे बच्चा आरे ये देख जा रहा है जा रहा है पकलो, फिली रोग, रोग भी रोग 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 बच्चार आरे आरे साब घुमा उपर, नीचा नीचा उपर बच्चार ना पेले देखो किसपा बच्चा वह जे पकलो देखो वहां उपर बाइठा है किसे पुछ गया है? लेकिन अपने पैसे तो जाएंगे पानी में गिर जाएगा रहे इतने से बच्चे ने बरबाद कर दिया है पकड़ो उसको या आए साब चल दिया है आए साब आपर जाएगा साब बाँपरे, ठाणो अरे बाँपरे, फालो अरे लेकिन अरे जैसे जाएगा? अरे टिर मंचा लेगा चलो बैटे, तुम्हारा राउंद पूरा हो गया उत्रो नीचे आए अब आपाट ग्रोग है कैसे उतरे पैसा देने के बाद नित्था पत्त KarMS혼 कना विस फे राक फिरिए जाँ पसके शुचा बास काई पाऍक तुम शुर去 चाहिए हुप चोनलीफे हञे जुक कर दो चोनलनी धी मिर्श कोन जूरोगा सुझा कि आचा मैं अरे काय का बच्चा, वो सारा उल्टा हमारा बाप है, जेट फूट का शेतान, नाग में तुम कर दिया वा साले ना हमारे अरे वो तो हमारे हाथ से निकली गया था बापू, बड़े मुश्किल से हमने उसको पकड़ा क्यों अरे जब वो मिला, तुम्हारे आदमी हमें पकड़ कर यहां ले आए, आगा सेट, बच्चा मिल गया, बच्चा करो, बिल गया, लो, वकिल वाबू, आप उनके पैसे लाओ जल्दी, पैसे किस बात के, बच्चा तो मेरे आदमी पकड़ के लाए है, हमने इसे, इसके नाना के घर से उठाने के लिए, अपनी जान की बाज ही लगाई है, अरे लोरी भी सुनाई, और तुम कहते हो, तुम्हारे आदमी पकड़ के लेकिया है, वाबू, वकिल शाब, जो खोपड़ी बच्चे को जच के घर से उठा के ला सकती है, वोई खोपड़ी बच्चे को जच के पहुचा भी सकती है, अपने सपंगा लेना नहीं हो, पैसा जल्दी दे देना, वरना बेवडे का श्राप लग जाएगा, बरबाद हो जाओगे, बरबाद तो आप तुम तीनों होगे, तुम राजु भटनागर की शायर आदत जानते नहीं, वो जिससे काम लेता है, उसका नाती हमारे कब्जे में है, कौन हो तुम, और क्या चाहते हो, राजु भटनागर की रहाई, बागल तो नहीं हो गया हो तुम, अगर कल कोट से राजु भटनागर को तुम ने रहा नहीं किया, तो अपने नाती की लाश देख कर तुम, और तुम्हारी बेटी, जरूर इस नहीं का इंजाम, तुम परदाश्ट नहीं कर पाओगे, जेस्टिस, सिन्हा हलो, हलो किसका फोन था डड़ी, किसका फोन था किटन है परकार वो मुन्ने के बदले, राजु भटनागर की आदादी चाहता है तो छोड़ दीजे राजु भटनागर को मेरा मुन्ना चाहिए, मुन्ना चाहिए डड़ी मैं तेरी ममता की तरफ को समढ़ता हूं बीटी लेकिर गळाग घूटके कानून का रिष्टा आपसे पहसे का है सिर्फ रोजी का है मुन्ना आपका घूण है डड़ी बीटी ऐसे अलफास बोलके अपने बाप के फर्ज को गाड़ी मत दो एक जज होने के नाते दुनिया के हर रिष्टे से बड़े मेरी ड्यूटी मेरा फर्ज है मोना चुप हो जाओ मोना चुप हो जाओ मैं तुझसे वादा करता हूं मोना इससे पहले कि तेरे डाड़ी को जुकने पर मझपूर होना पड़े मैं अपने मुंहे को लेकर आऊँगा बता मेरा मॉंटी का है बता मेरा मॉंटी का है बता मेरा पच्चा का है बता मेरे मॉंटी को कह चुपाके रखों अगर तुम्हारा पती राजू भटनागर को रिमान पर पुलिस वाकप में ले गया है अगर उसने उसे वहाँ हाथ भी लगाया, तो याद रखना, तुम्हारे बच्चे का अशरपात पुरा होगा नहीं प्लीज, प्लीज मेरे मुन्हार को कुछ मत करना, भगवान के लिए उसे चोड़ दो अगर तुम अपने बच्चे को सही सलावाथ चाहती हो, तो विकास से कहो कि राजू भटनागर को पुलिस भगवाप से भाग में का मोखा दे अगर अगर ऐसा महीं न हुआ, तो एक बात हमेरे कान खुर के सुल्लियो, कि हम तोरा बच्चे का इतना टुकुला कर दूंगा, कि गिंते गिंते तोरी उम्मेट कर चाहिगी कि को न भात ह divisions, पूंगा तोरीपि dermatी भटा, भगाश और ऄ प्यादी तोरीटिस गह भात है कर दो अदेन है, भटा, बगाश पता, बहाश्य भंवाश तोरीas, चूंगा ज़ तोरीटी हूआदी सुझे हुझे हुछा मेरे बेटे का पता बताई बगर मौत भी इसका पता नहीं काट सकती मैं इंस्पेक्टर शांता आप टे बोल रही हूं डीसेपी विकास वर्मा को फोन दो बहुत अरजन बात करनी है एक मिनिट मेड़ा, होल्ड करा बता साइब आपके लिए फोन है, इंस्पेक्टर आपने लाइन पर है, बहुत अरजन बात करनी है अलो आपकी बेटे का पता चल गया है सर वो वर्सोवा की सिलवर क्रॉफ्ट बिल्डिंग में देखा गया है हमने बिल्डिंग को चारो तरफ से गह लिया है आप फॉरन चले आए तुम उधर ही रुको, मैं अभी पहुचता हूँ इस सुवर के बच्चे का ख्याल रखना ये सर फॉरन वर्सोवा चलो सब्सक्राइब करें अरे मैडम आप यहाँ विकास जी तो नहीं है हाँ मैं जानती हूँ वो राजु भटनाकर कौन सी लॉकर में बनन है यहाँ यहीं इसी लॉक अप में सामने आहाँ अच्छा अच्छा अरे यह क्या खिलना नहीं वही रुक जाओ मैडम आप पिस्तॉल भरी हुई या गोली चल जाएगी गोली चलीगी नहीं बलके मैं चला दूँगी मैडम आप गैर कानूनी हरकत कर रही है मैं कानून अच्छी तरह जानती हूँ राजू जल्दी आओ मैडम यह बहुत ही खतरनाक मुझ्यनी इस ने आपके बेटे को कड्नेप किया है अबे शॉप मैं कहता हूँ आप लोग रुक जाएँ वही पे पास मत आना मैं कहता हूँ आप लोग जुक मैडम यह आप गलत कर रही हैं हाँ दिख्ला, दिख्ला खोपड़ी, ए खोपड़ी अरे यार कुछ ऐसा चक्कर चलाना है के राजू के आने तक अपने को ब्योडा मिलता रहे अरे तेरी ये दारू की वज़ा से हमारा यहाल हुआ है वो कैसे तेरे ही कहने से खोपड़ी ने जेल में राजू बढ़नागर को लूटने का प्लान बनाया था वो ना होता, तो राजू बढ़नागर से दोस्ती ना होती और ना ही हम बली चटते अरे तुझे भी तो इंपोर्टेट सिग्रेट और तंदूरी चिकन चाहिया था ना अबे यार यह बकवास करके क्या फाइदा है, यह सोचो ना कि यहां से दिखले कैसे अरे यार सोचने का काम तेरा है, अपन तो तेरी सोच पर आमल करते है यह ब्योड़े, मैं लुड़के तेरे पास आता हूँ तो अपने पैर से मेरी यह रसी खोल तो अरे अच्छा है यार, एड़े, मेरे पैर खोल इसलिए तो कह पाऊं दारू कम पी, देखने गा, मेरे पाऊं भी बंदे हुए अब तो अगर घुवानी मदद करे तो फिर बचने का कोई चांस है नहीं तो, कहे काम से यह लो, आ गई फसाद की जड़ देखा, मजाग उड़ा रहा है हमारा आओ कनया, लगता है तुम्हारे कारें डूबी है हमारी नया तुमको उठाया था ना, शादुसी की सजा मिल रही है हमको क्या है अपने चलाला मज़ आज तो बुझा भी नहीं पाऊंगा मैं, हालत देख रहा है मेरी प्योड़े, प्योड़े प्योड़े, प्योड़े आख तो नहीं लगी है लगी है, कब अरे खुपणी, हेल ना मत तेरी रसी जल रही है जल्दी, जल्दी खुल अरे आराम से या, खुपणी हाथ दोड़े देखा खुल गया खुल गया खुल गया खुल गया खुल गया अधे, क्योड मेरे राजा तु तो सचमुल का करईया निकला यार वपड़ी एक काम करते है इसको इसके घर पहले पहुंचा देते है पहली मर्दा तुन्हें अकलमंदी की बात कही है मैं यही बोलने जा रहा तु सब बोलने जा रहा, चल पकड़ इसको फिर पकड़ी जल्दी भागो भागो देखो हर काम समधारी से होना चाहिए इसमें गलती की कोई गुंजाइश नहीं वेलकाम राजु भाई वेलकाम आजादी मुबारक हो मैंने कहा था ना डागा कभी हारता नहीं इस तुरुप की मेम ने तो बाजी पलट दी, नहीं भाई मेरा इस देश से निकलने का इन्जाम किया की नहीं मड आलेंड पे बूड आपका ही इंतिजार कर रही है लेकिन अभी खबर आई है कि शहर में पुलिसे नाकबंदी शुरू कर दी है राजी फटनागर को पुलिस के साथ आंख बिचोली खेलने में बहुत मद आता है तु देखना डागा मैं क्या करता हूँ तुम लोग कुछ भी करो मुझे मेरा बच्चा चाहिए कहा है मेरा मुन्ना बोलो कहा है मेरा मुन्ना कमाले डागा कहा है मुन्ना मुन्ना लाके दो बच्चा कहा है बच्चा यही होगा बच्चा कहां गया अच्छे देखो तागा साथ उपर तो कोई भी नहीं है और बच्चे के साथ साथ वो तीनों लोग भी गायब है मैंने तों तीनों को रस्स बंदा दिया था अभी तक वो रस्सी नहीं बनी है वकिल साहब जो हमें बान सके और तुमने तो सुना होगा बानने वाले से बड़ा खोलने वाला होता है खोलने वाला नहीं जलाने वाला जब वो घुस्से में आया कहा न तो तुम बेहामनों की लंका को जला कर खाक कर देगा कैए ना क्या चाते हो तुम गैरे व्हाई हम लोगों का रिकौर्ड है कि हम लोगों ने बेहामनी ही काम भी हमेशा हमानsm Aham हमने तो बच्चे को किड्नेप किया लेकिन तुम्हारी इस वकिल ने पैसे देने से इंकार कर दिया जूट बोलता है ये बच्चा ये लोग नहीं, मेरे आदमी लेकिया थे अच्छा, तो जद साब के घर भी तुम्हारा ही आदमी गए थे ना उसके घर पे आग भी तुम्ही नहीं लगाई और वो जो छोटा सा है उसके नखरे भी आप ही ने बरदाश्की है शायद उसको बताओ उसने हमारे इसी बैंड बजाई है के बताओ? नहीं जान दे भी टाइम नहीं है बकवास बंद करो और ये बताओ के बच्चा कहा है देखो राजु भाई आपन तो पब्लिक टेलेफोन है सिक्का डालो और बात कर लो तुम्हारे पैसे तुम्हें मिल जाएंगे ये मेरा वादा है बादा और आदा आपन नहीं पहिजानते है अपन का उसूल है ये साथ दे और उसी हाथ दे ले क्या बज़रूरूरू ये रहे तुम्हारे पैसे हमारा बच्चा ले किया तुम कही नहीं जाओगी तुम यही राओगी आईशो कैसा है तू बच्चा यहान आओ कमाँ चल अपने पाल तुम कुत्तों से बोल हतियार फेग रहे बोलता हूना चलो भई कुत्तो हतियार फेग दो ये रहिया आपकी आमानत इसी तो हम आपी के पास ला रहे थे लेकिन आपको देखा इसलिए रुख गए माना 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 मेरा बच्चा एए ख़वरदार ख़वरदार कोई नहीं लेगा एए चल उदर चल उदर चल अब बोलो के तुम गद्दारों के साथ क्या सुलूक किया जाएं मेरे पास वक्त बहुत कम है परना मैं तुम लोगों को तड़पा तड़पा कर तड़पा तड़पा कर ऐसी मौत मारता के मौत भी शर्मा चाती अफसोस अफसोस कि अब तुम्हारे साथ ये भी मरेगी पूछो क्यों पूछो क्यों क्योंकि राजू भटनागर अपने पीछे कोई सबूत नहीं छोड़ता और रहा सवाल इस बच्चे का अरे ये बच्चा तो ये बच्चा तो मेरी जान है जान क्योंकि ये मुझे पुलिस से बचाकर अपनी बोर्ट तक पहुचाएगा और उसके बाद मैं इसके चोटे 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 तुकले कलके मश्मियों को खिला तूँगा भी जो अरे अरे मर्सा लेको मर्सा लेको भारू मर हमका बेक को बना के कहां जाती है चमिया को अ, को अ, अ हुझ घपर्णटी इन् लोग समय भी लोग! लॉऑ! अर्मयर उ ? बच्चा कि मराजा! दोन लोग समय ओियो? बुन्न Twoност discussing लोगे लोगे मिलने. पाकेट देखूं तो अरे साला कुछ भी नहीं अंदर या ये क्या कर रहा है पर्स चुरा रहा है पईसा तो मिलने वाला ने दाना पानी को कुछ तो चाहिए पर इतना बड़ा पर्स खाली पांच रुपया इसमें अरे यार मारते भी हो और पर्स वी चिनाते हो इंबच्च्च वारना हम तुका गोली मा कदेफ नहीं बच्च नहीं दोंगी हमको गोल नहीं मारिये, हमको तरुवान का भागतू? जाब बतलान बली छल जाएगी, छल जाएगी, छल जाएगी, भाई अरे, इधर इधर, इधर, किस चाठता है? हम hero party के, villain party, उधर है, उधर, उधर, उधर कोई पच्कर ना जाए कोई पच्कर ना जाए कभी ऐसा लगती है था तो मुझे मार रहे हो बच्चे का क्या अरे बच्चा धूंड़ो बच्चे की दिर चेला नहीं छोड़ो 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 मेरे मुझे का पकड़ो सबको कोई भी भागने ना पाए विकास राचु भट्टाकर हमारे मुझे को लेके भाग गया अब रावनी मॉनिका मैं मॉन्टी को साई सलामत ले कर आऊँगा अभर झाचु जाई झाँ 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 न। इड़ल मुझे दे दे आहां नहीं मेरा बच्चा मुझे वापिस कर दे कमान और मैं कहता हो कि नहीं दूगा रुक जा वरना तुझे जान से मार दूगा अरे तू मेरी जान तब तक नहीं ले सकता जब तक तेरी जान मेरे पास है और अगर हिम्मत है तो चला कुझे जड़ा! पापा! पापा! अुझा! पाअ, ऴाचा! पाद 190 स्द़ वाचा लिं पाफ पाद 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 två ुआ। ुआ। ठद्टीजने कि देखिए प्रिए औरेन कि भी तरेने कि डिए प्रिए पीस सब्सक्तार। 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 3, 5, 5, 6, 6, 6, 7, 7, 7, 8, 9, 9, 9, 10, 9, 9, 10, 10, 11, 12 नहीं सर, रुख जाए सर, कानून को अपने हाथ में लीजे, सर प्लीज, है लेकर चलो से, उठाओ, चलो रेकर जाओ नहीं सर, प्लीज मामा, मॉंटी, मॉंटी, मेरा बच्चा राजू फट नागर क्या देखता है, क्या देखता है वो तो विका साब ने तुझे जिन्दा छोड़ दिया, हम होते हैं न हम तो राजू के भट को भुट्टे की तरह भुनते और नागर को नागरा बना कर पैर में पहना देते हुर विकास साब, हम साब को माफ कर दीजिए हम लोग के कारण आपको बच्चा लफड़े में आगया साब इसलिए हम बहुत शर्मिंदा है सच पूछो तो भगवान ने आप तीनों को हमारे बच्ची की रक्षा के लिए भेजा था मैं कानून से गुजारिश करूँगा कि आप लोगों की सजा में रियायत परती जाए हां जैसे पेट को खाने की जरूरत पड़ती है वैसे हमें दू-तीन मेने के बाद सजा की जरूरत पड़ती है लेकिन इस बार सजा काटने के बाद जब हम बाहर निकलेंगे न, हम मौंटी बाबा की सौगन खाकर कहते हैं, कोई बुरा काम नहीं करेंगे अरे वाय ये ने, तुने तो पेडा काने वाली बात की ये सब मौंटी बाबा के साथ और बजरंग बली के भक्त के चमतकार का कमाल है नमस्कार अबे अब क्या हुआ? क्यों है रोता हुआ? हम तुझे जान गए तुहे पहुचा हुआ अबे अब क्या हुआ? क्यों है रोता हुआ? हम तुझे जान गए तुहे पहुचा हुआ सरदर्द है सारा हाँ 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 सरदर्द है सारा अपने बज़े बारा हमने तो यह माना के तुहे बाप हमारा बाप हमारा अब है अब क्या हुआ क्यों है रोता हुआ हम तुझे जान गए तु है पहुचा हुआ का है तु शोर करे रे बचुए का हुआ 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 झांग Πाझो करे घुट